तो लिशा सहर मां थी 65 थता नेशनल हावे पर बनास नदी पर ब्रिज बनावा मावे लुछे जे मास जुनो ब्रिज अपक्षोती ग्रस्त थता छो मास पहला बंद करी देवा मावे होतो अने ता जुतरխा तेननू समार काम शरू करी ने मात्र दस्यक दिवस मा समार काम पूरू करी ने फरी सरक्रम मावचे परन्तु मात्र दस एक दिवस ना कामकाज माटे आब्रिज ने छो मास थी बंद रखायों तो अने तेना लिते असंखेल लोकों ने जिव गुमावा पड़या तेने लोकों नी किम्ती समय पंड ट्राफिक ना कारणे बगाड़यों पड़यों तो ने लाखो रुपया ना कर्चे बनास नदी माँ नव रस्तोपन बनावान नी नोबत आवी तेरे जे रिते मात्रा दस दिवस माज आ ब्रिजनू समार काम श्रक्या हतो तो नेशनल हाइवे ऑथोरिटी द्वारा छो मास सुधी कौने राज जवा मावी रहती अने छो मास सुधी ब्रिज बंद रहता थैला जान माल अने आर्थिक नुक्षान नो जवाबदार कौन जर्या ब्रिज क्षती ग्रस्त होवाना लिदे बंद करवा मा आवे हतो ने त्यारे नेशनल हाइवे ऑथोरिटी ना प्रोजेक्ट डारेक्टर नो टेलिफोनिक संपर करे हतो ने ब्रिज बंद करवा थी थनार संबवित नुक्षान अंगेपन माहितगार करया था परंद तैमने आवात ने बिल्कुल गंबिगता थी लिदी नो आती अने ब्रिज नु समारकाम थाई जशे जिवो उडाव जवाब आपे हतो तेरे नेशनल हाइवे ऑथोरिटी ना प्रोजेक्ट चेर्मेन ने प पुरत जोईने बैठी हती शूर नेशनल हाइवे ऑथोरिटी ने मानव जिवन नी कोईज दर्कास नो थी जे आजे हाइवे ऑथोरिटी तो जवाब आप्षे नई परंद तैमनी मनमानी अंगे लोको ए पोतानी प्रतिक्रिया पिछे डिसान आने ओवर ब्रिज ना काराणे गणा बदा नाना मानसो ना करूण मोध थाई गया आजे नानु समारकाम बाकी ववादी छाव महिना थी मानसो ने हेरंगती करता ताने आई वे अथोरिटी वाळाओ अब ब्रिज नु काम ओचू राख रह दू अने ना काम माटे पबलिक ने हेरंगती गणी बदी करी छाव महिना थी नाने एक खाली अंदर लोकषन नी पाईपो जोहिंट करवा माटे आ पबलिक ने हेरंगरमा माविया अने समारकाम गणू लेट ती चालू करियू अने प अने पूर्मा भी एक नाना अकस्मात दियो नानियु मता भई जे केवाए बाप जी यह दा सारा मानाज यह एमनू भी करून मोध थायू राकेश ठककर साथ लाइट 24 न्यूज डीसा